हेलो एवरीवन, जैसे कि हमने आपको बताया कि आपको कटिंग कैसे करना है। सो ये हमने तिरछी पट्टी जो कटिंग की थी ये वो है। फिर हमें इस तरीके से जॉइंट करना है, आप देख सकते हो ये हम बना करके जॉइंट करेंगे। अगर आप मेरी पहली वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, मेरी सारी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच जाएगी और आप पेपर से कटिंग और स्टिचिंग आसानी से सीख सकें। सो आप देख सकते हो ये हमने दो भागों में किया हुआ था। जॉइंट करने के बाद हमें ये 2 इंच का था, सो हम फोल्ड कर लेंगे तो ये हमारा एक एक इंच हो जाएगा। इसे हम पूरी फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से, पूरी फोल्डिंग हो जाएगी। होने के बाद ये आप देख सकते हो यहाँ पे हमने रखा और ये हमने ऊपर से सिलाई बनानी स्टार्ट कर दी है। सो जो हमारी सिलाई है वो हमें बाहर की तरफ रखनी है, जो हमारा बंद वाला है वो हमें अंदर की तरफ रखना है। फिर हमें सिलाई करना स्टार्ट कर देना है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम सिल रहे हैं ऐसे ही हमें पूरा सिल लेना है। सो फ्रेंड्स, अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे हो सो क्यों नहीं कर रहे हो, क्यों कब करोगे आप? सो कुछ ना कुछ कीजिए। रोज़ हम सीखते हैं किसी न किसी से, कोई ना कोई चीज़ हम रोज़ सीखते हैं। सो अपनी सोच को और अपनी सीख को अपने लाइफ में लाइए और प्लीज़ कुछ कीजिए। गर्ल्स, हम दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं रहना चाहते, हम खुद का कुछ करना चाहते हो। सो प्लीज़ आप लोग कुछ करें, दूसरे पे ही डिपेंड ना रहें आप लोग। सो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने मोड़ लिया है। अब ये मत सोचिएगा कि हमने मोड़ दिया तो फाड़ दिया, सिलने का फ़ायदा क्या हुआ। सो ये हम मोड़ करके पेपर को कभी भी आप सीधा करें तो मोड़ के करके सीधा करें, क्योंकि आपका सीधा हो जाए अच्छे से। क्या होता है ना, पेपर में सब सिकुड़न लग जाता है, मतलब ऐसे मोड़ते हैं हम तो सिकुड़न लग जाता है। फिर उसके बाद ऐसे सीधा करेंगे हम। सो आपने देखा कितना अच्छा लुक आया, हमें उसमें कुछ भी नहीं सिलना था। फिर हम सिल लेंगे इस तरीके से डोरी। ये हम पाइपिंग बनाएंगे, इसमें पेपर है सो हम पाइपिंग तो बना नहीं सकते क्योंकि ये फट जाएगा। पाइपिंग हमें सीधी करनी होती है, सो हम उसे ज्वाइंट कर लेंगे जिस हिसाब से, ताकि दोनों हमारा एक सेम में हो। एंड ये हमारा पीछे का है, पीछे वाले को हमने कहा था कि इसमें कुछ भी कटिंग नहीं करनी है। सो हम क्या करेंगे, उसमें 1 इंच इस तरीके से हम थोड़े से डीप कटिंग कर लेंगे। अगर आपने कटिंग की वीडियो नहीं देखी है तो नीचे जाएंगे आप मेरे बॉक्स में, जहाँ फिर वहाँ लिंक हमने दी हुई है, इसकी कटिंग की लिंक वहाँ से आप देख सकते हो कि आपको कटिंग कैसे करनी है। फिर आपको दोनों कंधे ज्वाइंट कर लेने हैं। सो कंधे ज्वाइंट करने का तरीका हमने आपको कई बारी बताया है वीडियो में।
सो गाइस, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो please subscribe my channel and एक के बाद एक वीडियो देखते जाए और अच्छी अच्छी सीखते जाइए। ये सिंपल सूट पे भी अगर हम इस तरीके का कोटी पहन लेते हैं तो कितना प्यारा लगता है। सो इसलिए मैंने अपने लिए कोटी बना करके रखी हुई है, 2-3 है मेरे पास, और भी मार्केट से रेडीमेड भी मिल जा रहा है आजकल। सो अगर हमें कोई अच्छी फैब्रिक मिल जाती है सो हम कोटी बना लेते हैं। सो मैंने सोचा कि आप लोग भी अगर स्टार्ट कर ही रहे हो सिलाई, सो ऐसी छोटी-छोटी चीज़ों से आप सिलाई स्टार्ट कर लो तो बगल वाला भी देखेगा कहेगा हाँ कहीं जा भी नहीं रही है, कुछ कर भी नहीं रही है, फिर भी इसे आ जा रहा है। जैसे होता है ना कि उनकी बेटियाँ बड़ी सियानी है, फिर उनको बहुत हियारी है करके कि वो घर पे ही सब कर लेते हैं। सो ये मौका है आप लोगों के लिए कि आप लोग घर पे ही कुछ अच्छा कर सके, नया कर सकें। सो ये कोटी है, प्लीज़ इसे ट्राई करेगा और ट्राई करके हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा लग रहा है। सो आप देख सकते हो मैंने वाइट सूट के साथ इसे लगा करके रखा है, कितना प्यारा लग रहा है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।